हेलो दोस्तों, बंधन बैंक के तरफ से आने वाला एक बेहतरीन म्यूचुअल फंड मैं लेकर आ गया हूं और वह म्यूचुअल फंड आपके लिए काफ़ी बेहतरीन हो सकता है कि स्मॉल कैप कैटेगरी का अभी तक का सबसे बेस्ट म्यूचुअल फंड होने वाला है और वह बंधन बैंक का है। और म्यूचुअल फंड के बारे में फुल डिटेल आपके साथ आज रखने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपसे कोई चीज़ मिस्टेक नहीं हो। और किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने से पहले या नहीं भी करना हो तो नॉलेज के एजुकेशन पर्पज़ से आपको म्यूचुअल फंड की जानकारी रखनी चाहिए। हो सकता है कोई आपसे पूछते कि आपके बेहतर म्यूचुअल फंड क्या है, तो आप जानते होंगे तभी तो किसी को इसके विषय में बताने वाले बताएंगे। और आने वाले समय में भारत में शेयर मार्केट यानी म्यूचुअल फंड में काफ़ी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट होने वाला है। लोग अब बैंक से भाग रहे हैं क्योंकि बैंक में पैसा बनता नहीं है और पैसे को यदि बनाना है, भारत के इकोनॉमी को यदि बीट करना है तो आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ेगा। तो बिना रिस्क का म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कीजिए और अपने पैसे को अच्छा खासा बना सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो चलिए आज का मेरा म्यूचुअल फंड होने वाला है bandhan small cap fund direct growth, यानी बंधन का यह स्मॉल कैप फंड है। और अभी तक इसका एनएवी प्राइस यानी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ उस समय इसके एक यूनिट की कीमत जो है इक्यावन रुपया छप्पन पैसा है। और रेटिंग की बात कर लिया जाए तो इस म्यूचुअल फंड को कस्टमर की तरफ से थ्री स्टार की रेटिंग मिली हुई है। और इस म्यूचुअल फंड का फंड साइज का बात कर लिया जाए एएमयू, यानी इसमें अभी तक लोगों ने कितना पैसा लगाया है, तो इसका फंड साइज जो है छः हज़ार छः सौ चालीस करोड़ है। यानी अभी तक लोगों ने एसआईपी या लमसम के माध्यम से इस म्यूचुअल फंड में छः हज़ार छः सौ चालीस करोड़ रुपया लोगों ने इस म्यूचुअल फंड में लगा रखा है। अब मिनिमम एसआईपी की बात कर लिया जाए तो इस म्यूचुअल फंड में मिनिमम एसआईपी आप सौ रुपया भी कर सकते हैं। सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान यानी हर महीने आप एक सौ रुपया भी इस म्यूचुअल म्यूचुअल फंड में डाल सकते हैं। वही लमसम की बात कर लिया जाए तो इस म्यूचुअल फंड में मिनिमम आप एक हज़ार रुपया कर सकते हैं और मैक्सिमम आप जितना चाहे कर सकते हैं। तो ये लमसम आप एक हज़ार इसमें कर सकते हैं। चलिए अब इसके होल्डिंग की बात कर लिया जाए, यानी इस म्यूचुअल फंड का पैसा कहाँ कहाँ लगाया गया है। तो इस म्यूचुअल फंड का होल्डिंग जो है इक्विटी सेक्टर का है और डिफरेंट डिफरेंट यानी हर सेक्टर में इसके पैसे लगाए गए हैं और अभी तक 145 कंपनियों में इस म्यूचुअल फंड के पैसे को लगाए गए हैं। तो ओवरऑल इसका होल्डिंग जो है काफ़ी बेहतरीन है। हाँ, यहाँ पैसा बन रहा है तो रिस्क भी थोड़ा लेना पड़ेगा, फिर भी कस्टमर ने इसे थ्री स्टार की रेटिंग दी हुई है तो यह म्यूचुअल फंड अभी तक अच्छा है। अब इसके होल्डिंग एनालिसिस की बात कर लिया जाए, यानी कितना परसेंट कहाँ लगाया गया है, तो इसका होल्डिंग एनालिसिस जो है इक्विटी सेक्टर में इक्यानवे पॉइंट सात परसेंट का है, वहीं कैश जो है आठ पॉइंट दो परसेंट है, यानी कैश इसका काफ़ी अच्छा है, अधिक है। तो अधिक नहीं रखना चाहिए था कैश, फिर भी म्यूचुअल फंड के जो फंड मैनेजर है वो समझेंगे कि ये इतना कैश क्यों रखे हैं। तो कैश इसलिए रखा जाता है कि इस म्यूचुअल फंड में होने वाले उतार चढ़ाव को मैनेज किया जाए, या कोई अच्छा शेयर हो, अच्छा सेक्टर हो जहां से रिटर्निंग बेहतर मिल रहा हो, तो वहां पे इस कैश को लगा करके और रिटर्निंग निकाल लिया जाता है। अब इसके फंड हाउस की बात कर लिया जाए तो इस म्यूचुअल फंड का बेंचमार्क जो है यानी फंड हाउस बीएसई 250 small cap total return index, यानी 250 कंपनियों में इसके पैसे लगाए जाएंगे। अब एक्सपेंस रेशियो की बात कर लिया जाए तो इस म्यूचुअल फंड का भी एक्सपेंस रेशियो 0.35% है, यानी बहुत कम है। वहीं एग्जिट लोड की बात कर लिया जाए तो 1% विद इन 1 ईयर, यानी एक साल के पहले आप यदि पैसा निकाल रहे हैं तो आपको 1% एग्जिट लोड देना पड़ेगा। वहीं स्टैम्प ड्यूटी चार्ज जो है 0.005% है। तो देखिए एक्सपेंस रेशियो और स्टैम्प ड्यूटी चार्ज को कैसे लिया जाता है, तो जब आप पैसा म्यूचुअल फंड में लगाते हैं, चाहे जिस भी माध्यम से लगाए, तब आपको एनएवी अलॉट की जाती है। तो जब एनएवी आपको अलॉटमेंट होती है उसी समय एक्सपेंस रेशियो और स्टैम्प ड्यूटी चार्ज को एनएवी में ही सेट करके काट लिया जाता है। और अब टैक्स की बात कर ले तो टैक्स वही है, यदि आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगा रहे हैं और एक साल के पहले पैसा निकाल रहे हैं तो आपका जो प्रॉफिट होगा उस पर 20% टैक्स लिया जाएगा। वहीं एक साल के बाद यदि पैसा निकाल रहे हैं तो जो आपका प्रॉफिट होगा उस पर साढ़े बारह परसेंट टैक्स लिया जाएगा। इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर टैक्स नहीं लिया जाता है, जो प्रॉफिट होता है उसी पर टैक्स लिया जाता है। अब बात कर लेते हैं रिटर्निंग की। इसको सबसे पहले लोग देखते हैं, लेकिन मैं बताता हूं कि इसको सबसे बाद में देखिए। रिटर्निंग मायने नहीं रखता है, क्योंकि हो सकता है कि एक साल, दो साल, तीन साल में अच्छा रिटर्न दिया हो और आने वाले समय में उसका ग्रोथ गिर जाए, तो इसलिए रिटर्निंग को लास्ट में देखना है। रिटर्निंग से पहले ये सब सेक्टर जो है इस पर काफ़ी ध्यान देने की आवश्यकता है। तो रिटर्निंग को देख ले तो पाँच साल में इकतीस पॉइंट चौवालीस परसेंट का रिटर्निंग है, वहीं तीन साल में पचहत्तर पॉइंट चौरासी परसेंट का रिटर्निंग है और वहीं एक साल में देखा जाए तो छत्तीस पॉइंट ग्यारह परसेंट की रिटर्निंग इस म्यूचुअल फंड की रही है। तो दोस्तों bandhan small cap fund के बारे में आपको जानकारी कैसी लगी, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके जाइए, और यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आप यदि हमसे जुड़ना चाहते हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला हर एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिले। तो चलिए मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।